Hey guys, my name is Mahendra and welcome back to E Planet. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं एंग्लो सैक्सन पीरियड के एक राइटर जिनका नाम है किडमन। तो चलिए शुरू करते हैं हम इस वीडियो को। तो दोस्तों, किडमन के बारे में हमें जितना भी पता चलता है वह चलता है हमें बीट के अकाउंट से। एक दूसरा राइटर बीट, जिसने सेंट हिल्डा और उसके मोनेस्ट्री के बारे में लिखा है, जो कि विटबी में है। किडमन को एंग्लो सैक्सन का मिल्टन भी कहा जाता है। एक बार सेंट हिल्डा के मोनेस्ट्री में एक इंसान जिसका नाम था किडमन, वह पोम्स लिखने में काफ़ी माहिर हो गया। वह रिलीजियस पोइट्री लिखा करता था और उसका कहना था कि वह भगवान के आदेश पर यह पोइट्री लिखता है, रिलीजियस पोइट्री। वह जो भी सैक्रेड स्क्रिप्चर में पढ़ता था उसे तुरंत ही पोइटिक फॉर्म में इस तरह से ट्रांसलेट करता था कि वह बहुत ही स्वीटनेस के साथ लगती थी और बहुत ही ब्यूटीफुल लगती थी। कोई भी इंग्लैंड में उसके बराबर पोइटिक फॉर्म में एक्सपर्ट नहीं था। सबसे अच्छी बात तो यह थी कि उसने कहीं से भी पोइट्री कंपोज करना नहीं सीखा था। उस समय एक प्रथा होती थी खाने के दौरान कि सभी लोग कुछ ना कुछ गाकर सुनाएंगे, लेकिन किडमन सबसे पीछे हट जाता था क्योंकि वह कभी भी कुछ भी गाना नहीं चाहता था, उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता था गाने को लेकर। तो एक बार उसने एक फीस्ट में ऐसे ही किया। जैसे ही उसने देखा कि एक हार्प, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट उसकी तरफ बढ़ाया जा रहा है ताकि वह गाना गाए, वह तुरंत उठा और घोड़ों की देखभाल के लिए स्टॉल में चला गया। घोड़ों की देखभाल की ड्यूटी उसी की थी और हर दिन की तरह वह एक निश्चित समय पर सो गया। तभी उसे उसके सपने में एक आवाज़ आई, किडमैन सिंग मी समथिंग। और उसने रिप्लाई दिया, I can not sing and that is why I came here from the feast. लेकिन फिर से आवाज़ आई, Caedmon sing to me. And उसने फिर से रिप्लाई दिया, what shall I sing? और फिर से आवाज़ आई, sing the beginning of the created things. और तभी किडमैन ने गाना शुरू किया वर्स में, Now should we praise the power and wisdom of the Creator, the works of the Father. जब किडमैन उठा तो उसे सारी लाइंस, सारी वर्स की लाइन याद थी, तो उसने वो सारी की सारी पोइटिक लाइंस लिख ली और जा कर के उसने वो पोइटिक लाइंस सेंट हिल्डा के एक स्टूवर्ट को दे दी। स्टूवर्ट ने जल्द ही वो पोइटिक लाइंस सेंट हिल्डा के पास पहुंचाई और सेंट हिल्डा उन सब को पढ़कर काफ़ी खुश हुई। उसके टैलेंट को जांचने के लिए सेंट हिल्डा ने उसे स्क्रिप्चर्स दिए लेटिन के, और अगले ही दिन उसने लेटिन के स्क्रिप्चर्स का ट्रांसलेट करके उनको एक पोइटिक फॉर्म में ला दिया और सेंट हिल्डा को दे दिया, जिससे सेंट हिल्डा ने उसे और उसकी फैमिली को मोनेस्ट्री का मेंबर बना दिया। किडमैन ने बाइबल की कई स्टोरीज को पोइटिक फॉर्म में ट्रांसलेट किया। किडमैन की हाइम जैसे किडमैन हाइम्स और किडमैन मेट्रिकल पैराफ्रेज और parts of holy scriptures in Anglo Saxon, इन्हें आज भी पढ़ा जाता है। सो गाइज, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.